Alright guys, let's start. Uh, my name is Ritesh, uh, Ritesh Dahiya, और इस सेशन में हम बात करने वाले हैं आपके सिंपल Harmonic Motion के बारे में। Now NEET uh, के अगर हम बात करें आपके एग्जाम के हिसाब से, एटलीस्ट एक सवाल एस एच एम का पक्का आएगा, दो भी आ सकते हैं, इसको ध्यान रखना। और यूजुअली इसके सवाल बहुत मुश्किल नहीं होते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग भी नहीं होते हैं और कैलकुलेशन भी इसमें बहुत गंदे वाली नहीं है, तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सारी चीज़ें जो जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ अच्छे से यहाँ पे ध्यान देना उनके बारे में। चलो let's start. सबसे पहले चालू करते हैं पीरियोडिक मोशन के बारे में। पीरियोडिक मोशन ये कहता है, देखो अगर तो ब्लॉक है उसके ऊपर हमने फोर्स लगाया इधर जा रहा है, वो ट्रांसलेटरी मोशन के बारे में हमने पढ़ लिया। बॉडी अगर अपने एक्सिस पर रोटेट कर रही है, रोटेशन मोशन के बारे में भी पढ़ लिया। और अगर रोल कर रही है तो रोलिंग के लिए, के बारे में भी हो गया। अब हम यहाँ बात करेंगे पीरियोडिक और Harmonic Motion के बारे में। पीरियोडिक मोशन कहता है motion which repeat itself over and over again after a regular interval of time, उसको हम कहते हैं आपका periodic motion. Fix interval of time उसको हम यहाँ पे टाइम पीरियड कहते हैं कि जिस इंटरवल के बाद वो रिपीट हो रहा है उसको टाइम पीरियड कहते हैं। इसके अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो जैसे पंखा घूम रहा है या फिर अर्थ है सन के चक्कर लगा रही है, मून आपका आ, पता नहीं कितने लाखों करोड़ों साल से मून अर्थ का चक्कर काट रहा है। So this is these are examples of periodic motion. Next यहाँ पे बात करेंगे ऑसिलेटरी या फिर वाइब्रेटरी मोशन के बारे में। ऑसिलेटरी या फिर vibratory motion is that motion in which a body moves to and fro. तो यहाँ पे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट कीवर्ड है वो है यहाँ पे to and fro. Now to and fro का मतलब होता है आगे पीछे, टू एंड फ्रो मतलब आगे पीछे, और back and forth repeatedly about a fix point in a definite interval of time. तो इस प्रकार के जो मोशन होते हैं उसको हम कहते हैं Harmonic Motion. In such a motion body is confined with a well defined limits on either side of the mean position. तो अगर मान लीजिए एक स्प्रिंग है, स्प्रिंग के ऊपर आपने ब्लॉक लटका दिया, वो यहाँ पे मीन पोजीशन पे है। अब उसके बाद हल्का सा आपने उसे ऐसे खींच के छोड़ा तो वो उसके बाद ऐसे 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 ऊपर नीचे मोशन करेगा। So this is one example of आपका Harmonic Motion. आ, या फिर आपने एक बाल्टी ली, पानी लिया, उसमें एक छोटा सा बॉटल आपने उसमें भरी पानी भर के, और वो वर्टिकली मान लीजिए स्ट्रेट वो खड़ी हुई है, आपने हल्की सी उसको टपली मारी, उसके बाद वो बॉटल ऐसे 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 वो वाइब्रेट करेगी। So this these are examples of आपके ऑसिलेटरी या वाइब्रेटरी मोशन। इन्हीं चीज़ों को हम Harmonic Motion भी कहते हैं, ऑसिलेटरी मोशन। ना अब सवाल ये है कि आपका Harmonic Motion हो गया, उस हार्मोनिक का सिंपल पार्ट क्या होएगा, जिसको हम यहाँ पे सिंपल Harmonic Motion करके पढ़ते हैं। सिंपल Harmonic Motion वो होंगे जहाँ पे आपका रिस्टोरिंग फोर्स है वो मीन पोजीशन से कितना आपका डिस्प्लेसमेंट है इस बात के प्रोपोर्शनल होंगे। तो F will be proportional to minus x, ये अगर ऐसा है तो इस मोशन को हम सिंपल Harmonic Motion कहेंगे। के आपका यहाँ प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हो जाता है और ऐसा यूनिट आपके के की होगी न्यूटन पर मीटर, डायमेंशन उसके होंगे एम टी माइनस टू, ये आपके के के डायमेंशन होंगे यहाँ पे।
एक और चीज़ जो हम यहाँ पे अपने सिलेबस में पढ़ते हैं उसको हम कहते हैं कि अगर कोई एक पार्टिकल मान लीजिए आपका सर्कुलर मोशन कर रहा है, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, तो इसकी आप परछाई जो देखेंगे यहाँ पे, परछाई ऑन दिस डायमीटर, या फिर यहाँ पे आपने लाइट लगाई ऐसे करके आपकी लाइट है जिसकी रोशनी आ रही है, यहाँ परछाई देख रहे हैं, या फिर आपका किसी भी आपके डायमीटर पे परछाई देखोगे अगर, तो यहाँ से पार्टिकल पहले ऐसे गया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे गया, या फिर ऐसे ऐसे ऐसे, ये आपका जो मोशन परछाई का होएगा, तो पार्टिकल आपका ओमेगा के साथ ऐसे घूम रहा है ऐसे, तो पहले यहाँ था फिर यहाँ आया, तो जब यहाँ आया तो उसकी परछाई कहीं यहाँ आ रही होगी, यहाँ पहुँचा तो परछाई यहाँ पहुँचेगी। इसको हम कहते हैं आपका, अ, किसी भी यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का जब आप प्रोजेक्शन लेंगे, अ, एक आपके डायमीटर के अलोंग, ठीक है, किसी भी डायमीटर पे हो सकता है, अगर आप यहाँ लेंगे इधर डायमीटर बना के, उस पर भी उसका प्रोजेक्शन जो होएगा वो आपको सिंपल हार्मोनिक करके, अ, वो उसकी वैल्यू मिलेगी। यहाँ पे हम ये कहते हैं, टर्मिनोलॉजी ये है कि आपका जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होएगा उसको आप प्लस ए कहते हैं, मीन पोजीशन है इस पे आपका डिस्प्लेसमेंट एक्स की वैल्यू हम जीरो कहते हैं, इस वाली साइड पे डिस्प्लेसमेंट आपका माइनस ए हो जाएगा। अगर आपका एस एच एम इस एक्सिस पे हो रहा है तो उसकी हम इक्वेशन लिखेंगे, एस विल आपका एक्स जो है that will be equal to A sine of omega t plus phi naught. Phi naught आपका इनिशियल फेज होएगा, तो मान लीजिए अगर पार्टिकल यहाँ से चालू कर रहा है इस लोकेशन से, वो आपका फाई नॉट पे आएगा। अगर ये पार्टिकल यहाँ एस एच एम करेगा तो आपकी इक्वेशन हो जाएगी y is equal to A sine of omega t plus phi naught. तो आपका अगर S H M displacement x या वाई दे रखा है, एक को ही गल है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, फर्क सिर्फ इस बात का पड़ेगा कि आपका जो डिस्प्लेसमेंट है ऐसे वाई डायरेक्शन में हो रहा है या ऐसे एक्स डायरेक्शन में हो रहा है, ठीक है। चलो मूविंग फॉरवर्ड, हम यहाँ पे कहते हैं displacement of particle executing S H M at a instance, उसको आप, अ, डिस्प्लेसमेंट कहते हैं, प्रोजेक्शन वाई एक्सिस पे और प्रोजेक्शन एक्स एक्सिस पे, ये आपका ऐसे दिखाई देगा। ओमेगा टी है, ओमेगा को फिर आप two pi F, frequency F हो गई, ओमेगा को टू पाई एफ यूज़ कर सकते हैं। नाउ वेलोसिटी की जब आप बात करेंगे तो वेलोसिटी जो आपकी है, अ, y is equal to A sine omega t, ये आपका डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे हम कह रहे हैं कि आपका ऑलराइट, अब हम यहाँ पे कह रहे हैं कि उसी को जब हम डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो आपकी वेलोसिटी आएगी, हेंस आपकी A omega cos, omega t आपकी वेलोसिटी हो जाती है। ए ओमेगा को हम यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं आपकी वी मैक्सिमम की जो वैल्यू है उसको आप कहते हैं that will be equal to A omega. A आपका एम्पलीट्यूड है और यहाँ पे एक काम करते हैं इसको कैपिटल ए से डिनोट कर देते हैं जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो। तो ये आपका कैपिटल ए ओमेगा, ये आपकी वेलोसिटी हो जाएगी, ए आपका एम्पलीट्यूड है, ओमेगा आपकी, अ, फ्रीक्वेंसी है। इसी का दूसरा, अ, वर्जन है, उसको ये ध्यान रखना, वेलोसिटी का दूसरी फॉर्मूला ये आता है आपका वेलोसिटी एट एनी लोकेशन। ये वाली जो वैल्यू आई थी ये तो मैक्सिमम वैल्यू हुई, और ये कॉस ओमेगा के साथ ही जो दिखा रहे हैं ये टाइम के साथ वेलोसिटी कैसे वेरी कर रही है उसका रिप्रेजेंटेशन है। अ, v is equal to हम लिखते हैं इसको आपकी ओमेगा Multiplied by A square minus X square. अगर वाई में हो रहा है तो A square minus Y square लिख देंगे। ये वेलोसिटी का आपका वेरिएशन है एक्स के साथ। तो ये वाला जो वेरिएशन था आपने जो लिखा v is equal to आपका A omega sine of omega t, ये जो वैल्यू है, या फिर इसको साइन के बजाय डिफ्रेंशिएट करके कॉस लिख लेते हैं, तो कॉस ओमेगा टी, ये जो वेरिएशन है ये आपका टाइम के साथ है, ये वेरिएशन आपका डिस्प्लेसमेंट के साथ वेरिएशन है। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करते हैं एक्सेलेरेशन की। तो एक्सेलेरेशन इन एसएचएम की जब हम बात करते हैं तो हम ये कहते हैं उसी को जो हमने वेलोसिटी लिखा उसी को एक बार फिर हम डिफ्रेंशिएट कर देंगे, तो ये वाली वैल्यू आपकी एक्सेलेरेशन क्या आती है। एक्सेलेरेशन को स्मॉल ए से, इसको कैपिटल ए से डिनोट करोगे तो आपका जो एक्सेलेरेशन ए है वो आ जाएगा आपका minus omega square A sine of omega t. Now इसी की अगर आपकी ए मैक्सिमम की बात करेंगे कि मैक्सिमम कितना एक्सेलेरेशन है, तो उसका जो मैग्नीट्यूड आएगा that will be equal to A omega square. Sine की मैक्सिमम वैल्यू प्लस वन या माइनस वन होती है, ये आपका एक्सेलेरेशन की वैल्यू होगी। ठीक है, चलो नाउ मूविंग फॉरवर्ड, हम यहाँ पे कहते हैं अगर स्टैंडर्ड चीज़ों का अगर आपके जो जो टाइम पीरियड हम निकालेंगे तो ये इसके डेटा जो मैं आपको दे रहा हूँ ये आपको सब याद रखना है, डायरेक्ट आपसे इससे वैल्यू पूछ ली जाती है। तो अगर आपका लिक्विड है, ये हम फ्लूइड मैकेनिक्स में पढ़ेंगे तो अक्सर लोग फ्लूइड पढ़ते हुए कहते हैं हाँ सर एसएचएम याद नहीं है। उस केस में इन चीज़ों को आपके ध्यान रखना है कि मान लीजिए कोई यूट्यूब है, उस यूट्यूब में पानी भरा हुआ है और उसके बाद आप इसको पानी तो पहले दोनों में सेवन सेम लेवल भरा हुआ था, आपने इसको हल्का सा धक्का दे के छोड़ दिया तो ये पानी थोड़ा सा नीचे हुआ या ऊपर हुआ, उसके बाद ऐसे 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 आपका एसएचएम मोशन होएगा। उसका टाइम पीरियड डायरेक्ट आप लिख सकते हैं two pi under root H by G. H आपकी ग्राउंड से जो यूट्यूब में पानी का लेवल है उसकी वैल्यू है। फ्लोटिंग सिलेंडर है उसको two pi under root L ले सकते हैं। एल आपका यहाँ पे सबमर्ज पोर्शन है, तो जितना पोर्शन नीचे डूबा हुआ है वो आपका आ, इसमें two pi under root L by G में आएगा। अगर एक बाउल है, उस बाउल में आपने छोटा सा मटर का दाना रख दिया है, फ्रिक्शनलेस सरफेस है, उसको पहले यहाँ पे था स्टेबल इक्विलिब्रियम, अब आपने उसको हल्का सा यहाँ पे डिस्प्लेस कर दिया है तो वो ऐसे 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 करके ऐसे चम करेगा। ये वैल्यू जो आएगी two pi under root R minus R, R capital R, हाँ छोटा आर इस वाले का छोटे आपके मटर के दाने का रेडियस है, आ, ये आपका टाइम पीरियड होएगा। नेक्स्ट ये फिर स्टैंडर्ड रिजल्ट है जो अदर चैप्टर्स में आते हैं। अगर आपकी बार मैग्नेट है, बार मैग्नेट में आपने एक मैग्नेटिक डायपोल रख दिया है, उसका time period two point root I by M B होता है। आई इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा, एम इसका मैग्नेटिक मोमेंट है, बी आपकी मैग्नेटिक फील्ड है। सिमिलरली यहाँ पे एयर चैम्बर है, केटीजी में इसकी कई बार बात करते हैं, उसका एम वी बाई ई, ये आपका एस एच एम का टाइम पीरियड आएगा। अगर कोई बॉडी है उसको आपने इलास्टिसिटी के चैप्टर में आएगा कि आपने सस्पेंडेड फ्रॉम अ वायर है तो वायर से आपने सस्पेंड कर रखा है, स्प्रिंग से नहीं किया, वायर से सस्पेंड किया है, उसका time period two point out M L by Y A आएगा। वाई आपका यंग्स मॉडुलस है, ए आपका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, एल उसकी लेंथ है, एम उसका मास है। ये डेटा याद रखना, डायरेक्टली अगर कोई पूछ ले तो डिराइव करने से बच जाओगे, है ना, डायरेक्ट ये वैल्यू आ जाएंगी। नाउ एनर्जी की जब हम बात करते हैं एसएचएम में कि आपका एसएचएम अगर हो रहा है, सिंपल Harmonic Motion है, तो उस केस में एनर्जी की वैल्यू क्या आएगी। नाउ एनर्जी की जो वैल्यू आती है, ये रिजल्ट आपने ध्यान रखना है। एनर्जी की जो वैल्यू आएगी आपकी पोटेंशियल एनर्जी वो half M omega, omega square Y square आपकी एनर्जी होएगी। एम ओमेगा स्क्वायर को आप यहाँ पे ए भी लिख सकते हैं फिर, तो वह आपकी पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी। ठीक है, तो इसको, अ, पोटेंशियल एनर्जी कहाँ से आई इसकी बात हो गई, अ, और ये रिजल्ट आपने ध्यान रखना है यहाँ पे। चलो नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं आपकी काइनेटिक एनर्जी की। तो काइनेटिक एनर्जी जो होएगी वो होती है आपकी, ये रिजल्ट ध्यान रखना है, kind of, half M V square है, वी की value A omega cos square है, उसको जब आप वैल्यू लिखेंगे वी स्क्वायर की दूसरी वैल्यू वाई के टर्म में ये लिखा हमने, तो M omega square A square minus X square या वाई स्क्वायर, ये आपकी काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी। नाउ इन दोनों को जब आप ऐड कर देंगे टोटल एनर्जी मिलेगी, और नोटिस करना टोटल एनर्जी आपकी कांस्टेंट है। इसका जो हम ग्राफ बनाते हैं, इसका ग्राफ कुछ ऐसे बनता है कि ये आपकी एक एनर्जी हो गई, ये आपकी दूसरी एनर्जी हो गई, और मैं आपको बता देता हूँ कौन सी क्या है, और ये आपकी टोटल एनर्जी हो गई, ये आपका टोटल एनर्जी है। एक दो बार ये ग्राफ ही आपसे, आ, सवालों में पूछा हुआ है, तो ये आपकी टोटल एनर्जी हो जाएगी जिसकी वैल्यू फिक्स होएगी। उसको टोटल एनर्जी को आप ये लिख सकते हो हाफ ए ओमेगा स्क्वायर, ये आपकी हाफ एम, आ, इसको जो है हाफ एम ए स्क्वायर आएगा, सॉरी, आ, इसकी वैल्यू हो जाएगी, आ, इसको ये लिख लेते हैं ऑनलाइन, ये आएगा half M omega square A square, ये आपकी टोटल एनर्जी हो गई। नाउ काइनेटिक एनर्जी जो होएगी, नोटिस करें उसको आपका इन्वर्टेड पैराबोला है। ग्राफ थ्योरी में हम बात कर चुके हैं कि के और माइनस वाई स्क्वायर को अगर आप प्लॉट कर रहे हैं तो ये आपका इन्वर्टेड पैराबोला है। सो ये वाली आपकी काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू होएगी। नाउ इसका मतलब ये है कि जब आपका पार्टिकल एस एच एम कर रहा है, सो से फॉर एग्जांपल ये आपका स्प्रिंग है और ये आपकी मीन पोजीशन है, पार्टिकल ऐसे जाके ऐसे जाके ऐसे आ रहा है, तो ये आपकी एस एच एम की यहाँ पे कहानी हो रही है। तो ये जो आपका मीन पोजीशन है, मीन पोजीशन पे आपकी वेलोसिटी मैक्सिमम होएगी और आपकी एक्सट्रीम पोजीशन पे वेलोसिटी मिनिमम होएगी जिसकी वैल्यू जीरो है, बिकॉज पार्टिकल वहाँ जस्ट जाके रुका है और वो वापस आ रहा है, तो वेलोसिटी आपकी जीरो हो जाएगी, हेंस आपकी काइनेटिक एनर्जी यहाँ पे जीरो होएगी। तो इस जगह पे आपकी काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी, यहाँ पे आपकी काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होएगी। सिमिलरली अगर बात करेंगे आप पोटेंशियल एनर्जी की, तो पोटेंशियल एनर्जी जो है वो यहाँ पे आपकी जीरो हो जाएगी। तो ये वाला जो ग्राफ है ये आपका पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ है, बिकॉज उस टाइम पे स्प्रिंग आपका बिल्कुल नहीं खींचा हुआ है। पोटेंशियल एनर्जी हाफ के एक्स स्क्वायर जब हम लिखते हैं तो उसमें स्प्रिंग का एक्स जो है आपका वो जीरो है, तो उस वजह से आपकी पोटेंशियल एनर्जी जीरो होएगी। यहाँ पे आपकी पोटेंशियल एनर्जी जो है वो आपकी मैक्सिमम होएगी, यहाँ पे आपकी काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम थी और यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी आपकी जीरो होएगी। तो आई होप ये चीज़ आपको समझ में आई। सो ये आपका एनर्जी का ग्राफ है, इस चीज़ को ध्यान रखना। चलो नाउ Moving forward, uh, alright, uh, total energy is not a position function, it always remains constant. Alright. Now यहाँ पे बात करते हैं आपके, uh, टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी की। तो अगर हम बात करें आपका एस एच एम हो रहा है, उस केस में टाइम पीरियड को आप लिखते हैं, uh, two pi under root M by K. M आपका मास है, के आपका एस एच एम कांस्टेंट है। अगर स्प्रिंग के केस की बात हो रही है तो स्प्रिंग आपका, अ, स्प्रिंग कांस्टेंट और एस एच एम कांस्टेंट बराबर हो जाते हैं, बट अदरवाइज यही फॉर्मेट है आपका। जब हमने लिखा F is equal to minus K X, तो ये जो आपका के है ये आपका स्प्रिंग वाले केस में तो ऑफकोर्स ये स्प्रिंग कांस्टेंट होएगा, बट अगर आप ड्रम की बात कर रहे हैं, पानी में ऊपर नीचे जा रहा है, तो there is no spring there. Electrostatic में बात करते हैं कि दो चार्ज के बीच में एक चार्ज आपने यहाँ रख दिया, वो ऐसे ऐसे मूव कर रहा है, तो ये के जो है आपका एस एच एम कांस्टेंट होता है। तो F is equal to minus K X का अगर फॉर्मेट है तो टाइम पीरियड को आप आंख बंद करके two pi under root M by K से वैल्यू लिख सकते हैं। कैसे आया उसके लिए फिर थ्योरी में हम इसको डिराइव करते ही हैं। रेसिप्रोकल इसी का आपको फ्रीक्वेंसी दे देगा। और इन जनरल हम इस चीज़ को ध्यान रखना, इन जनरल हम यहाँ पे, आ, आपका जो है, टाइम पीरियड उसको यहाँ पे लिखते हैं, डिस्प्लेसमेंट बाय एक्सेलरेशन वाली टर्म भी लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ऑलराइट, अगर ये बात हम एंगुलर एस एच एम के लिए करें तो एंगुलर एस एच एम में यही जो आपकी, आ, वैल्यू आती है लीनियर एस एच एम के लिए, तो एक्सेलरेशन आपका इसके प्रोपोर्शनल हो गया। और जब हम एंगुलर एस एच एम में बात करते हैं तो torque is equal to minus C theta जो है ये आपका, जैसे यहाँ तो हमने बात की F is equal to minus K X, angular S H M अगर हो रहा है तो जो आपका पेंडुलम घूमता है या इलेक्ट्रोस्टैटिक में हम डाइपोल का जब टाइम पीरियड निकालते हैं या मैग्नेटिज्म में आपके बार मैग्नेट का या आपके मैग्नेटिक डाइपोल का टाइम पीरियड निकालते हैं तो वहाँ पे हम कहते हैं tau is equal to minus C theta वाली टर्म, और उसकी वजह से आपका जो टाइम पीरियड आ जाता है, टाइम पीरियड जो आएगा, ऑलराइट, ये आपका डिराइव किया हुआ मैंने आपके लिए, ऑलराइट, ये सिंपल एस, सिंपल पेंडुलम है, उसका जो टाइम पीरियड आएगा, अच्छा इसको ये लिखते हैं inertia factor divided by spring factor, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रख लेना। ऑलराइट, तो स्प्रिंग पेंडुलम के केस में हम ये पे कहते हैं कि आपका एक पॉइंट मास है, उस मास को हमने स्प्रिंग पे ऐसे बांध के इसको हॉरिजॉन्टल करेंगे तो एक्स में मूव करेगा, वर्टिकल करेंगे तो वाई में आपका मूव करेगा। इस केस में टाइम पीरियड जो है आपका टू पाई अंडर रूट आपका एम बाई के हो जाता है, ठीक है। ये आपका एम आपका मास है, के आपका आ, इसका स्प्रिंग कांस्टेंट हो जाएगा स्प्रिंग पेंडुलम के केस में। Time period of spring pendulum जो है वो आपका मास पे डिपेंड करता है। सिंपल पेंडुलम है उस केस में मास पे डिपेंड नहीं करता है, इस चीज़ को ध्यान रखना। टाइम पीरियड आपका के पे डिपेंड करता है और ये टाइम पीरियड जो है इसका स्प्रिंग पेंडुलम का आपका जी के इंडिपेंडेंट है, इसमें जी का कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो अगर आपको मान लीजिए मून पे जाके टाइम पीरियड अगर किसी पेंडुलम का कुछ इस तरह के सवाल बने हुए हैं कि आपकी सेकंड्स क्लॉक है उसको अगर हम मून पे ले गए तो उस केस में अगर आपका सेकंड्स टाइम पीरियड है तो सेकंड टाइम पीरियड वो स्पेशल आपका पेंडुलम होता है जिसकी लेंथ है, उसकी लेंथ जो होती है इस प्रकार की, उसका टाइम पीरियड जो है वो आपका two pi under root L by G है, इसकी वैल्यू टू सेकेंड आती है, ठीक है। जिसकी टाइम पीरियड की वैल्यू टू सेकेंड आ रही है उसको हम सेकेंड्स पेंडुलम कहते हैं और इसकी जब आप कैलकुलेशन करते हैं लेंथ की वैल्यू वन मीटर आ जाती है। नाउ ये नोटिस करना है इसका टाइम पीरियड जो है ये आपका जी के डिपेंडेंट है।
तो मून पे ले जाएंगे तो आपका सेकंड पेंडुलम सेकंड पेंडुलम नहीं बचेगा क्योंकि जी की वैल्यू आपकी चेंज हो गई। उस केस में हमें एल की वैल्यू भी चेंज करनी पड़ती है सो that अपना टाइम पीरियड वही आ जाए जो अर्थ पे था, ठीक है। हाँ, यहीं पे अगर हम बात करें, if N springs of different force constant, अगर आपने एन स्प्रिंग ली है उनको एक बार, उनको हमने सीरीज में लगा दिया है तो आपका टाइम पीरियड जो था स्प्रिंग पेंडुलम के केस में two pi under root M by K equivalent कहते हैं। और के इक्वलेंट की वैल्यू हमने एन एल एम के चैप्टर में सीखी है कि अगर आपने के स्प्रिंग है, आपकी एन स्प्रिंग है जिनका कांस्टेंट के है, उनको अगर सीरीज में लगा दिया है तो के इक्वलेंट जो है आपका वो one by K one, one by K two इस हिसाब से बन जाता है। अगर पैरेलल लगाई हुई है तो आपका के जो है वो सारे ऐड हो जाते हैं, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना। आ, कुछ सवाल आपके सीरीज और पैरेलल लगा के ही कॉम्बिनेशन में इस पे पूछ लेते हैं टाइम पीरियड के। स्प्रिंग कांस्टेंट है जो है आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया स्प्रिंग लेंथ के, इसकी बात हम एनएलएम के चैप्टर में कर चुके हैं। नाउ यहाँ पे हम बात करते हैं आपका डैम्ड, अगर आपका एसएचएम मोशन की बात हो रही है, फोर्स्ड ऑसिलेशन है, oscillation of a particle with fundamental frequency under the influence of restoring force, अगर कोई रिस्टोरिंग फोर्स लगा हो तो उसको हम फ्री ऑसिलेशन कहते हैं। एम्पलीट्यूड फ्रीक्वेंसी एनर्जी ऑसिलेशन आपकी remains constant. Frequency of free oscillation जो है उसको आप नेचुरल फ्रीक्वेंसी कहते हैं बिकॉज वो अपने आप नेचर की वजह से हो रहा है, because it depends on the nature and structure of the body. Now इसके बाद हम बात करते हैं डैम्ड ऑसिलेशन की। अगर देखोगे तो जब मैंने ये चैप्टर पढ़ा था मुझे पहले बहुत मजा आया, बहुत सारी कहानी की इसकी। आखिरी का जो इसका पैराग्राफ होता है वो इतना सैड वाला वो पार्ट था कि भाई आपका जो एसएचएम हम कर रहे थे पूरा चैप्टर जो हमने पढ़ डाला, एक्चुअल एसएचएम इनफाइनाइट टाइम के लिए तो होता ही नहीं है। एवरी प्रैक्टिकल एसएचएम जो है वो डैम्ड ऑसिलेशन होता है। इस डैम्ड ऑसिलेशन का मतलब ये है oscillation of a body whose amplitude goes on decreasing. आपका जो ऑसिलेशन है वो धीरे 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 डिक्रीज हो रहा है उसका amplitude. If that is the case उसको हम डैम्ड ऑसिलेशन कहते हैं। These oscillations, uh, uh, in these oscillation amplitude of oscillation decreasing exponentially due to damping forces, ठीक है। और अगर इसको देखोगे तो जो हमने पहले एसएचएम की बात की, अगर हमने कहा कि भाई पार्टिकल आपका एसएचएम कर रहा है, ये आपका डिस्प्लेसमेंट की बात हुई है, तो ये हमने कहा था कि भाई इनफाइनाइट टाइम तक ये मैक्सिमम आपका प्लस ए और ये वाला मैक्सिमम ए टाइम के साथ ऐसे वेरिएशन था, आपका एम्पलीट्यूड मैक्सिमम और मिनिमम जो वो कहानी है तो उसके बीच में वेरी करेगा। प्रैक्टिकली अगर देखेंगे तो ये वाली कहानी होती है कि आपका पहले तो इतना एम्पलीट्यूड गया, उसका धीरे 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 इसकी वैल्यू कम होती चली जाती है। अब अगर इसके ऊपर देखेंगे इसकी वैल्यू कैसे कम होती है तो इसका आपको ये एक्सप्रेशन ध्यान रखना है। एम्स में एक दो सवाल इसके ऊपर पूछे हुए हैं। ये हमें कहता है कि X C will be equal to maximum value of X M, जो आपकी पहले बार मैक्सिमम वैल्यू रही थी, Multiplied by e to the power minus b by two m multiplied by t. तो ये जो इक्वेशन है ये एक्चुअली इस चीज़ की इक्वेशन है कि आपका एम्पलीट्यूड जो है वो एक्सपोनेंशियली डिके हो रहा है। तो आपका जो एस एच एम पहले ऐसे ऐसे इन्फानाइट टाइम तक हो रहा था वो धीरे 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 ऐसे उसका एम्पलीट्यूड कम होता चला जाएगा। मीन पोजीशन वही रहेगी, बट क्योंकि आपकी एयर रेजिस्टेंस है या मान लीजिए पानी में आप ऑसिलेशन करवा रहे हैं तो वहाँ पे थोड़ा फास्ट होएगा, उसके बाद डैम्ड ऑसिलेशन होता है। चलो अगला सवाल सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन से motion of a particle executing S H M is given by x is equal to point zero one sine of hundred pi, bracket में लिखा है टी प्लस आपका हो गया पॉइंट जीरो फाइव, एक्स मीटर में टी सेकेंड्स में ऐसा दिया हुआ है। हमारे लिए सवाल ये कि हमें यहाँ पे बताना है टाइम पीरियड क्या होएगा, और ये चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं, point zero one, point zero two, point one या फिर पॉइंट टू सेकेंड। नाउ अगर इस सवाल के बहाने हम इक्वेशन को थोड़ा सा अच्छे से वो करना सीखते हैं। इस इक्वेशन को आप देखोगे तो आप इसे लिख सकते हो x is equal to zero point zero one multiplied by sine of, इसको अंदर लेके चले जाते हैं तो ये आपका बचेगा हंड्रेड पाई टी प्लस जब आप इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव पाई। ये आपकी इसकी वैल्यू हो गई। नाउ यहाँ पे हमसे सिर्फ और सिर्फ पूछा है टाइम पीरियड पर, उसके अलावा भी कुछ बात कर लेते हैं। ये आपका एम्पलीट्यूड है, तो अगर सवाल पूछा जाए एम्पलीट्यूड तो ये आपका, क्योंकि आप इसको कंपेयर करेंगे A sine of omega t plus phi naught से, तो ये आपका हो गया एम्पलीट्यूड पार्ट, ये हो गया, ये आपका एम्पलीट्यूड कहलाएगा। नाउ ये हंड्रेड पाई जो है इससे कंपेयर करोगे तो इसकी वैल्यू आ गई ओमेगा, सो यानी कि आपका ओमेगा जो है उसकी वैल्यू होगी हंड्रेड पाई। नाउ यहाँ पे जब हम बात करेंगे आपके टाइम पीरियड की, तो ये बात अपने को पता है, टाइम पीरियड को हम लिखते हैं this will be equal to two pi by omega. इसका मतलब ये है कि यहाँ पे इसकी वैल्यू हो जाएगी two pi divided by hundred pi, यानी इसकी वैल्यू हो गई टू बाय हंड्रेड, यानी कि आ गया जीरो पॉइंट जीरो टू। ये आपका सेकेंड्स, इतने टाइम पीरियड की वैल्यू आपकी हो जाएगी, विच मीन्स ऑप्शन बी जो है आपका जीरो पॉइंट जीरो टू सेकेंड, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन अपने को दे रखा है कि two equations of two S H M are x is equal to A sine omega t minus alpha, दूसरा दिया हुआ है y is equal to B cos omega t minus alpha. हमें बताना है दोनों के बीच में फेज डिफरेंस क्या होगा। हमारे ऑप्शन है जीरो डिग्री या फिर अल्फा या फिर नाइन्टी या फिर वन एट्टी। ना कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, फेज डिफरेंस अपने को पता है कि ये जो ब्रैकेट में वैल्यू लिखी हुई है जिनको आपको साइन का आर्ग्यूमेंट कहते हैं, उनके बीच का डिफरेंस फेज डिफरेंस कहलाता है। कुछ लोग आंख बंद कर कहते हैं दोनों ओमेगा माइनस अल्फा है तो इसका आंसर वो जीरो मार्क कर देते हैं। नहीं, जीरो मार्क नहीं करेंगे, इसको हम पहले करेंगे दोनों को सेम फॉर्मेट में कन्वर्ट। तो पहले वाला अगर एक्स का साइन में दिया हुआ है, दूसरा जब कॉस में दिया हुआ है उसको आप साइन में कन्वर्ट करेंगे। तो सेकेंड इक्वेशन को आप लिखेंगे y will be equal to B sine of omega t minus alpha plus ninety या पाई बाय टू। नाउ इसके बेसिस पे आप अब दोनों को कंपेयर करके फेज डिफरेंस की वैल्यू बता सकते हैं। तो ओमेगा टी माइनस अल्फा तो दोनों का कॉमन पार्ट है, ये आपका फेज डिफरेंस हो जाएगा। Hence ninety would be the right answer.
Next question. Question says a body is executing uh, simple harmonic motion with an angular frequency of uh, 2 radian per second. तो ओमेगा की वैल्यू अपने को दे रखी है। Velocity of the body at 20 meter uh, displacement uh, when the amplitude of motion is uh, the velocity of the body at 20 meter displacement when the amplitude of motion is uh, uh, 60 centimeter, uh, 60 millimeter. Now अपने को बताना है कि मैक्सिमम एम्पलीट्यूड अपने को दे रखा है 60 मिलीमीटर, हमें बताना है वेलोसिटी एट 20 मिलीमीटर क्या होगा। ये यहाँ पे कॉमा आना चाहिए था, ठीक है, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, टाइपिंग मिस्टेक, ऑलराइट। और ये चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। नाउ सिंपल सवाल है, वेलोसिटी है उसको आप लिखते हैं omega under root of A square minus X square, Y में हो रहा हो तो वाई लिख लेंगे। सो, बस, डेटा रख के आंसर मिल जाएगा। तो वेलोसिटी की जो वैल्यू है ओमेगा, ओमेगा अपने को दिया हुआ ट्वाइस। कई बार सवाल को थोड़ा सा लंबा करने के लिए यहाँ पे या तो टाइम पीरियड दे देते हैं या फ्रीक्वेंसी दे देते हैं। टाइम पीरियड अगर दिया हो तो ये बात अपने को पता है, time period is equal to two pi by omega, और इससे omega will be equal to two pi by T, उससे आप ओमेगा की वैल्यू निकाल सकते हैं। फ्रीक्वेंसी दिया है तो आपको ये पता है omega will be equal to two pi F, इससे आपकी, अ, फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है तो ओमेगा आ जाएगी। नाउ यहाँ पे आप लिखेंगे ओमेगा माइनस ए, ए का मतलब हो गया ये सिक्सटी एम एम का स्क्वायर और, अ, माइनस आप करेंगे ट्वेंटी एम एम का स्क्वायर। ना इसको जब यहाँ नोटिस करेंगे, यहाँ पे क्योंकि रिजल्ट आपका एम एम पर सेकेंड में ही दिया हुआ है तो यहाँ पे आपको मिलीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमने मिलीमीटर ही लिया है तो सेम यूनिट में अपना आंसर आएगा। Now this will be equal to, इसमें से अगर 10 का स्क्वायर मैं कॉमन निकाल लूँ तो ये बचेगा 2 मल्टीप्लाइड बाय 10, अंडर रूट में 6 का स्क्वायर यानी कि 36 माइनस आपका 2 का स्क्वायर यानी कि 4, तो ये बचा 20 multiplied by under root of 32। Now 32 को अगर आप, अ, वो करेंगे, अ, उसके और फैक्टराइजेशन करेंगे तो वो बन जाएगा 16 मल्टीप्लाइड बाय 2। 16 का अंडर रूट करेंगे तो 4 यानी कि आ गया under root, uh, 80 multiplied by under root of 2। Now under root of 2 जो आता है 1.414 होएगा, 8 से मल्टीप्लाई करेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली इसकी वैल्यू वन, वन वन थ्री या 114 आती है। सो विच मीन्स आपका ऑप्शन नंबर सी जो है 113 मिलीमीटर पर सेकेंड, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। Alright, next question. Next question says, uh, particle is executing SHM, uh, if its amplitude is 2 millimeter, uh, sorry 2 meter, amplitude अपने को 2 मीटर दिया हुआ है एंड, uh, टाइम पीरियड जो दिया है वो 2 सेकंड दिया हुआ है। Then maximum velocity, uh, of the particle क्या होएगी? नाउ मैक्सिमम वेलोसिटी हमें पता है v is equal to आप लिखते हैं a ओमेगा। नाउ यहाँ पे अपने को ओमेगा नहीं दिया हुआ है, यहाँ पे टाइम पीरियड की वैल्यू दी हुई है, तो इसको आप लिखोगे a multiplied by 2 pi by T, इसमें वैल्यू रख के आंसर मिल जाएगा। तो आपका जो v मैक्सिमम है, uh, that will be equal to a, a की वैल्यू हो गई 2, Multiplied by 2 pi divided by time period आपका 2 सेकेंड है, तो इसकी वैल्यू आ गई 2 पाई। दैट मीन्स आपका ऑप्शन सी 2 पाई, ये आपकी मैक्सिमम वेलोसिटी हो जाएगी। अगेन यहाँ पे मैक्सिमम एक्सेलरेशन अगर पूछा होता तो मैक्सिमम एक्सेलरेशन होता है ए ओमेगा स्क्वायर, उसकी वैल्यू अगेन टाइम पीरियड की टर्म में रख के आप इसकी वैल्यू निकाल सकते थे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन says a particle of mass 10 gram is executing SHM with an amplitude of 0.5 meter. आपको एम्पलीट्यूड की वैल्यू 0.5 मीटर दी हुई है एंड सर्कुलर फ्रीक्वेंसी, यहाँ पे आपने ओमेगा का नाम चेंज कर दिया, उसको सर्कुलर फ्रीक्वेंसी बोला है 10 रेडियन पर सेकेंड। सवाल है maximum value of force acting on the particle during the course of oscillation is, उसके ऊपर मैक्सिमम फोर्स कितना लगेगा ये हमें यहाँ बताना है और ये चार अपने ऑप्शन दे रखे हैं। नाउ ये बात अपने को पता है एक्सेलरेशन जो मैक्सिमम है उसको आप लिखते हैं ए ओमेगा स्क्वायर। तो फोर्स मैक्सिमम जो आएगा आपका that will be equal to mass multiplied by acceleration of maximum. So यहाँ डेटा अपने को दिया हुआ है, बस इसकी वैल्यू रख देंगे। सो फोर्स मैक्सिमम आएगा आपका mass multiplied by acceleration, sorry amplitude multiplied by omega square. So mass अपने को दिया हुआ है 10 ग्राम, तो 10 ग्राम को आप लिखेंगे 10 multiplied by 10 to the power minus three. Answer हमें क्योंकि न्यूटन में बताना है तो इसको हम ऐसा यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हैं। एम्पलीट्यूड दिया हुआ है अपने को 0.5 मीटर। मेरी सलाह हमेशा ये होती है 0.5 को लिख लो 1/2, कैलकुलेशन करना आसान रहता है। Multiplied by omega square, omega है आपका, अ, 10 रेडियन, यानी कि, अ, 10 मल्टीप्लाइड बाय 10, ये 10 का स्क्वायर हो गया। इसको जो आप कैलकुलेट करेंगे तो ये जो वैल्यू है आपकी 10 10 10, ये 10 टू पावर 3 को कैंसिल कर देगी, यानी कि 1/2 न्यूटन, यानी कि 0.5 newton, that would be our final answer. So option D 0.5 newton, this would be the correct choice. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन से the simple pendulum is executing SHM with a time period T. आपका टाइम पीरियड सिंपल पेंडुलम का टी दिया हुआ है। If length of the pendulum increase by 21%, आपने लेंथ को इस बार 21% बढ़ा दिया या फिर दूसरा टाइम पीरियड लिया जिसकी लेंथ आपकी 21% एक्स्ट्रा है। The percentage increase in time period of the pendulum is, तो टाइम पीरियड की uh, कितनी वैल्यू बढ़ जाएगी सवाल ये है। नाउ सिंपल पेंडुलम के लिए हम लिखते हैं T is equal to 2 pi under root L by G. इस केस में जी आपका कांस्टेंट है, उसमें हम चेंज नहीं कर रहे हैं, पाई आपका ऑफकोर्स यूनिवर्सल कांस्टेंट है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे टी जो है, this implies T is directly proportional to under root L. इसका मतलब ये होएगा T two divide by T one, अगर इनका रेशो लेंगे that will be equal to L two by N one. हमें टी टू की वैल्यू बतानी है, सो टी टू है, टी वन को उधर ले जाते हैं, that will be equal to L, L two. L two हमने क्योंकि 21% बढ़ा दी लेंथ, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 1.21 multiplied by L divide by L multiplied by time period T. तो 1.21 ये है कि आपने 21% बढ़ा दिया तो वैल्यू आपकी वंस की बजाय 1.21 हो गई। अगर इसी को आप 100 लिखते हैं तो ऊपर 121 आता। इसको जो आप कैलकुलेट करेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी 1.21 का under root multiplied by T. Now ये बात अपने को पता है टी टू की वैल्यू हो जाएगी 1.21 का जब आप अंडर रूट लेंगे so that will be equal to 1.1 T. इसका मतलब ये है कि 10% वैल्यू आपकी टाइम पीरियड की बढ़ गई। Hence option A 10% increase, this would be the right answer.
Next question. Question says two identical springs of constant K are connected in series and parallel as shown in figure A. Uh, as shown in figure. A mass m is suspended from them. Ratio of their frequency. Notice करना है यहाँ पे frequency का ratio पूछा है uh, of the vertical oscillation will be. तो पहले क्या किया हमने, दो स्प्रिंग लिया उनको सीरीज में लगाया, फिर हमने क्या किया, दो स्प्रिंग लिया उनको पैरेलल में लगाया। अब दोनों के ऑसिलेशन की जो फ्रीक्वेंसी है उसके बारे में हमें कमेंट करना है, उसका रेशियो क्या होगा। ऑप्शन है, uh, one is, uh, two is to one, one is to one, one is to two या फिर फोर इज टू वन। नाउ पहले वाले केस की अब बात करेंगे तो अच्छा टाइम पीरियड हमें पता है, इसको हम लिखते हैं two pi under root M by K equivalent. तो टाइम पीरियड आपका अंडर रूट के के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। दिस इंप्लाइज आपकी जो फ्रीक्वेंसी है जिसको आप वन बाय टी लिखते हैं that will be proportional to under root K. तो आपकी frequency directly under root K के प्रोपोर्शनल होएगी। पहले वाले केस में अगर हम बात करें इनका रेशो जो हमें बताना है तो F one divided by F two हम कर रहे हैं, that will be equal to under root of K one divided by K two. Now पहले वाले केस में क्योंकि स्प्रिंग आपके दोनों सीरीज में लगे हैं तो इसकी वैल्यू आपकी के इक्वलेंट की आ जाएगी के बाय टू। ये हमने एन एल एम के चैप्टर में पढ़ा हुआ है। जब हम दोनों को पैरेलल लगाएंगे तो उस केस में आपकी वैल्यू हो जाएगी टू के। सो आपका जो एफ वन बाय एफ टू का रेशो है that will be equal to under root of one by four, यानी कि इसकी वैल्यू आ जाएगी one by two, which means, uh, option number आपका जो ऑप्शन सी है one by two, that would be the right answer.